आज आपके सामनी है क्लास नाइंथ इंगलीज वर्क बुक आंसर ओफ चैप्टर अडॉक्टर्स जनरल एंट्री फॉर अगस्थ 6 नाइटीन फॉटीफ़ फिर्स्ट कोशन इस M.C.Q. कोशन नंबर वन वू इस दे स्पीकर इन दिस पोएम तांसर इस आ डॉक्टर सेकिंड को मॉर्निंग वास रिफर्ट तू बाइडी डॉक्टर यानि डॉक्टर के मतापिक वो कैसी सुबह थी आंसर इस काल्म एंड वाम बड़ी सांथ और नंबर विच अब इस स्टेंटमेंट इस नोट रू आंसर इस दे डॉक्टर लिट अप हिस स्टोन लाल टेन की डॉक्टर था जिसकी वज़े से ये पती पतनी दोनों गिर गए थे तांसर इस दे हैड ओफ डेड मैं मतलब किस से टकराई थे दे हैड ओफ डेड मैं अड़ आइडिया ओफ हेल्फिंग हिस स्टाफ रिवील डेट दे डॉक्टर वास अपने अपने स्टाफ की क्योंकि ये एक डॉक् कैसा है कंसाइटियस एन सेलफ लेस दे डॉक्टर वाइफ लेफ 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 रिलॉक्टेंटली मतलब इसका मतलब है कि डॉक्टर की वाइफ उसे ना चाहते हुए भी छोड़कर चली गई qa provided the towel to the doctor आसर इस a soldier एक soldier ने दॉक्टर को तावल पकडाया qaustion eight i was still naked but i felt no shame the line showed that the doctor was answer is numb and dazed how did the doctor feel when his wife had gone answer is terribly lonely बड़ा ही अकेला पन महसूँँ कर रहा था कोशन 10 what kind of tone is adopted by the speaker answer is detached passage number one question number one who is the speaker where was he at the moment what pleased him answer is the speaker is a doctor मतब डोक्टर ही speaker है वो अपने घर के बगीचे में था यह बड़ी ही सुनहेरी सुबह सांत और सुन्दर सुबह थी जिसके वजह से वो बहुत ज्यादा प्रसन था बहुत खुश था question B what happened suddenly what thought came across the speaker mind अचानक क्या हुआ और speaker के दिमाग में क्या विचा राया answer is suddenly strong flashes one after the other appears अचानक एक के बाद एक रोजनी चमकने लगी the thought of magnesium flares came across the speaker's mind speaker को लगा कि यह magnesium flares है he could not think that they were flashes before the nuclear explosion कि nuclear explosion से पहले वो समझ ही नहीं पाया था कि यह आकिर है गया what happened to the house and the speaker's clothes घर और speaker के कपनों के साथ क्या हुआ answer is the wall and the roof collapse into timber and debris कि दिवार और च्छते यह लकड के धेर और मलवे में तबदील हो गए the speaker clothes just disappeared speaker के clothes भी गायब हो गए question d whom did he call later in panic कि डर के मारे उसने फिर किसकी को आवाज लगाई what were his fear उसकी उसका डर क्या था किस डर की विज़े से उसने आवाज लगाई the speaker cold his wife allowed in panic हट बड़ा हट में उसने अपनी वाज को आवाज लगाई he fears he was no more उसे लगा था कि उसकी वाज साइद अब जिन्दा नहीं है इसलिए उसने आवाज लगा कर पता लगाना चाहा describe the physical condition of the doctor and his wife answer is the doctor was badly injured his right side was bleeding his cheek was torn the artery in his neck seems to have punctured मतब डोक्टर के बारे में बताया गया है कि डोक्टर बहुत ज्यादा जक्मी हो चुका था उसके right side से bleeding हो रही थी खून लेकल रहा था उसके गाल भी फट चुका था मतब कुछ लगा था उसमें साथ ही उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसके गर्दन की जो नसी है वो फट चुकी है उसकी वाइब भी बहुत ज्यादा घबराई हुई थी उसे भी बलर स्ट्रेंड हो रहा था और साथ ही उसका elbow साइद अपनी जिगे से खिसक चुका था पैसेज टू कोस्त नमबर एए वाट हैपन ओंडाट काम मोर्नी उस सांथ सुबह में क्या हुआ था आंसर इस अन्यूकिलर बॉंब हैड एक्सपोड़ेड देट काम मोर्नी कोसिंग ओल राउंड डिस्ट्रक्शन किलिंग और इंजिरिंग अलाज नमबर ओपीपल उस रात एक भयानक विस्फोड हुआ एक न्यूकिलर बॉंब गिरा जिसने उस सांथ सुबह में हर तरफ तबाही मचा दी बहुत सो लोग मारे गए बहुत सारे लोग जखमी हुए कोसर नमबर भी वाट इड़ डिड़ ड्ड़ नोटिस अबाउट इस इंजिरीज ड़्ुक्टर ने अपनी इंजिरीज में जो जखम उसे मिले इसमें क्या-क्या धिया दिया देखा कि उसके राइट साइड से बलीड खून लिकरता है उसके चीक उसके गाल में भी गाल में हैड बिन पंचर्ड और उसे अलगा कि साइड उसके गले की जो नसी है वो भी फट चुकी है वाई डिड़ ड्रोक्टर नोटिस ही वोड़ डाइड ड्रोक्टर थोड़ ड्रोड इस रिजल्ट ओप एक्सेसिब बलर दू तो दा इंजिरी इन आर्टरी इन नेक गले में जो फैसला किया और तब क्या हुआ जब अपने घर से बाहर रहे तब उन्होंने क्या किया गिए ड्रोक्टर डिसाइड तो कम आउट ओफ दियर हाउस एस ही और इस वाइफ केम आउट ओफ दियर हाउस दे फैल ट्रिप्ट बाइड ओफ डेड परसन ड्रोक्टर और उसकी फैसला किया और वो जब घर से बाहर आए तो वो और उसकी वाइफ एक मरे हुए इनसान के सिर से टक्रा गए What should have been a cause of seem of the speaker? Why did not any seem? कि speaker को किस वज़े से सरम आनी चाहिए थी लेकिन उसे फिर भी क्यों सरम नहीं आ रही थी The speaker nakedness should have been a cause of same to himself. However, he felt no same as he was totally dazed and numbed कि speaker को बिना कपड़े क्योंकि उसका सरी बिलकु नगन था इस वज़े से उसे सरमाट होनी चाहिए थी लेकिन उसे सरमाट इसलिए नहीं आ रही थी क्योंकि वो बड़े ही गहर सदमे में था और उसे समझ नहीं आ रहा था क्या करता है इस तरीके से Next है, third paragraph, where was the speaker, why he was afraid of his life Sorry, मैं इसको थोड़ा चोटा कर देता हूँ, इसको फिर से दगा देता हूँ Why was the speaker, where was the speaker, why was he afraid of his life Speaker उस समय कहा था और उसे अपने जीवन से डर क्यों लगा कि speaker उस समय जब दमाका हुआ तो वो अपने बगीचे में था, घर के बगीचे में और उसे डर था कि ज़्यादा बलड लिगने की वज़े से उसकी गले से उसकी मौत हो जाएगी ये उसे डर लग रहा था Question number B, why did the speaker have to assure his wife that he, they would be fine इस speaker को ये सुनिश्चित क्यों करना था कि उसकी wife जिन्दा है या नही As his wife was in very bad condition, the speaker has to assure that they would be fine क्योंकि उसकी पत्नी की हालत बहुत ज़्यादा नाजुक थी, बहुत बुरी हालत में थी तो उसे speaker को ये जाना था कि उसकी पत्नी ठीक हो पाईगी या नहीं उसे सुनिश्चित करना था What startled them on the way? रास्ती में उन्हें किस चीज से डर लगा क्या क्या दरावनी चीज उन्होंने देखी On the way they saw horrible scenes, a house collapsed before their eyes There were a dead man crushed by a gate, a fire rose from the debris and was soon spread by the wind उन्होंने देखा, बड़े बढ़े बहानक दिरिस से है और साथ उन्होंने देखा कि उनके आँखों के सामने ही एक घर collapse हो गया, यानि गिर गया, उन्होंने देखा एक मरे हुए आदमी का सरी जो की gate से कुचला हुआ था, एक आग की लपटे देखी जो की किसी मलवे में से लिकल रही थी और दीरे दीरे वो एक दम से हवा की जरीए पूरे में फैल गई वाग Why did the doctor feel no same at his nakedness? क्योंकि उस समय जो डोक्टर था वो बड़ा ही अचंबित था, बड़ा ही हरान था, सोक में था, सदमे में था, इसलिए वो जो है, उससे सर्मिंदगी महसूस नहीं हो रही थी कि जो लोग होस्पिटल की तरफ जा रहे थे, जकमी लोग, उन पर डोक्टर ने क्या ध्यान दिया? जो लोग होस्पिटल की तरफ बड़े जा रहे थे, उन्होंने अपने अर्म्स को, अपनी हतेलियों को खोल रखा था, जिससे कि वो आपस में सरीर में रगड़े ना और उनसे उन्हें ज़्यादा जखमों के रगड़ने की वज़े से उन्हें दर्द भी महसूस नहों पैसिज कोसन एं, वो वाज़े से क्या था, मतलब उसका प्रोफेसर क्या था, क्या वैवसाहिए था, वो किसके साथ था और वो कहां चा रहे थे और क्यों जा रहे थे, तो आंसर है, आंसर नमबर ए, आदा स्पीकर वास डॉक्टर बाइ प्रोफेसर, इस वाइव वाइव with him, they were going to the hospital to seek some medicine aid as they were badly injured, speaker एक डोक्तर था, वो अपनी वाइव के साथ, वो के साथ, वो आपनी वाइव के साथ, वो अपनी वाइव के साथ, वो उसकी तरह भी वाइव की तरह रहा था, क्योंकि उसे और उसकी वाइव को, उसकी वाइव की जरुगर थी, क्योंकि वो क्लमी सर्मिंद की महसूस नहीं हो रही थी अपने इस नग्न सरीर को देख कर क्योंकि वह समय हैरान और सोक में था है सब्सक्राइब में था उस समय इसलिए उससा अब सरमिंद की महसूस नहीं हो रही थी कोसर नमबर CB यही है बिलकुल सेम उसी की तरह है थोड़ा सार हलका सा चेंज हुआ इसमें इसमें लिखा हुआ है क्योंकि वो साधारन साधारन सोबाब में नहीं था उसका मतलब मांसिंग सतुलाइब उस समय सही नहीं था जब वो नेखुड था इसलिए उसे सरमिंद की महसूस नहीं हुई कोसर नमबर D उसने अपनी वाइब से यह क्यों कहा कि चलो मुझे छोड़ो और आगे बढ़ो उसने वाइब से इसलिए कहा क्योंकि वो अपनी वाइब के समय साथ इतनी इंजरीस और इतनी कमजोरी के साथ नहीं रहना चाता था पीछे नहीं रखना चाता था और साध वो उस समय थोड़ा पोट अकेला पनी भी चाता था कोसरन E उसने what did he observe about a woman with a child later in the extract आखर में उसने पोएम के एक एक्षेक में एक महिला और एक बच्छे के पर क्या ध्यान दिया उसने ध्यान दिया, answer इसमें, उसने ध्यान दिया कि एक बच्चा और एक महिला बिलकुल नेक्ड है, वो बिलकुल ऐसे लग रहे थे जैसे कि एक बातरूम से अभी अभी निकले हो, सीधे बातरूम से आ रहे हो, बिलकुल ऐसे थे, Question 5, Why was the doctor's wife reluctant to leave him? कि doctor की wife उसे, doctor की wife, doctor को छोड़ने में हिच्चिचा क्यों रही थी? Answer है, the doctor's wife did not wanted to leave him alone, doctor की wife अपने पती को अकेला छोड़ना नहीं चाहती थी, इसलिए वो आगे बढ़ने में हिच्चिचा रही थी Question B, My mind ran at high speed, my body crept behind, what does this reveal about speaker's condition? The statement revealed that, thought his mind was quite alert and agile, his body was quite weak and tired, though his mind wanted to run for the hospital and add, his body failed him. Question number C, What did people look like? People कैसे दिख रहे थे? Answer इसमें, the people look like ghost and scarecrow, people भूत और scarecrow की तरह दिख रहे थे, scarecrow क्या होता है, जो ख्योतों में पक्चियों को डराने के लिए एक पुतला बनाया जाता है, तो वो लोग सभी लोग ghost और scarecrow की तरह दिख रहे थे, They had injured and distorted body as a result of nuclear explosion, यह सब क्यों हुआ था? Nuclear explosion की वज़े से उनका सरीर इतने ज़्यादा बुरे तरीके से जख्मी हो चुका था. Why were some people moving without outstretched hand? Moving without outstretched जो जख्मी लोग थे, जो इस explosion में जख्मी होए थे, उन पर क्या ध्यान दिया? उन्होंने ध्यान दिया कि सभी सदमे में है, सभी सांथ है, और सभी naked condition में है. Passage number six, what had happened to the fateful day? उस इस बद किसमती दिन पर क्या हुआ था? What had happened to the speaker? उस speaker के साथ क्या हुआ? यह हम पहली पढ़ चुके हैं कि इस बद किसमत दिन पर एक nuclear bomb गिराया गया था, nuclear bomb explode हुआ था, speaker इस समय बहुत ज़्यादा injured हो चुका था, बहुत बड़े सदमे में था, उसने अपने कपड़े अपने देखा, उसके जो पूरा सरीर है, उस पर कपड़े ही नहीं है, बिलक कर मर सकती है, कोसर नमबर सी, what did he observe on the way to the hospital, होस्पिटल तक जाती वक्स उसने क्या क्या देखा, उसने देखा कि किस तरीके से लोग बरी तरह जक्मी होकर, बिलकुल सांथ, बिलकुल बिना आवाज करे silently, होस्पिटल की तरफ medical treatment के लिए बढ़े जा रहे हैं, सभी सोक्ड थ दिखा तो उस समय दोक्टर का रियक्शन कैसा था, मतब, हाँ, तो दोक्टर ने जब दिखा कि महिला और बच्चा बिलकुल नेक्ट है, तो ऐसा लग रहा था जैसे कि दोनों अभी बात नहां कर भार निकली हैं, इस वाज नोट एप्रोपिट रियक्शन, यह एप्रोपि कि यह घटना इतनी ज़्यादा खतनाक थी, इतनी ज़्यादा दुरगटना वर्स थी, कि जिसकी वज़ए से सभी लोग घहरे सद्में पोच गए थे, सभी को घहरा सद्मा लगा था, सभी चुप थे, एक रहस में सांती सहा चुकी थी, किसी के मुझ से एक सब्द नहीं नि झाल